हेलो दोस्तों, तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं class ten information technology code 402। आज हम लोग इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे कि किस तरह से class 10 IT subject के लिए practical file को बनाएंगे। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहला जो पेज है आप देख सकते हो, अगर आपको practical file बनाने हैं class 10 IT subject के लिए तो आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है, आइए जानते हैं। तो अगर आप इस जो पेज आपको सामने दिख रहा है ये है आपका फर्स्ट पेज, ठीक है। आपको जो फर्स्ट पेज होगा बेसिकली आपके सब्जेक्ट का नाम होगा, ईयर का होगा नाम, और यहाँ पर कुछ चीज़ें दी गई हैं, जैसे कि यहाँ पर दिया गया सबमिटेड बाय, मीन्स कि ये कौन सा स्टूडेंट है जो इस practical file को सबमिट कर रहा है, ठीक है। क्लास अपना लिखेगा और वो अपना रोल नंबर लिखेगा, ठीक है। और यहाँ पर टीचर नेम, किसको आप सबमिट कर रहे हो उस टीचर का नाम यहाँ पर रहेगा, और नेक्स्ट है टीचर का साइन रहेगा जब आप वहाँ पर सबमिट करोगे। तो ये जो पहला पेज है ये आप फर्स्ट पेज अपने practical file का बना सकते हो। आप इसमें मॉडिफाई भी कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग, जो आपको अच्छा लगे। चलिए नेक्स्ट पेज पे मूव करते हैं। अब यहाँ पे जानते हैं कि हमें कितने प्रैक्टिकल्स करने हैं, ठीक है। ज़्यादातर बच्चे को ये पता नहीं होता है कि हमें 10 प्रैक्टिकल करने हैं, 15 करने हैं, 20 करने हैं, कितने करने हैं। तो मेरे अकॉर्डिंग जो practical file है बेसिकली आपको सिर्फ यहाँ पर, ठीक है, 8 प्रैक्टिकल करने हैं, ठीक है। Total number of practical practicals are 8, okay. 8 practicals करने हैं, जो कि आपके जो आठों प्रैक्टिकल है ना वो चारों के चारों यूनिट से इन्वॉल्व हैं। पहला कौन सा यूनिट है, पहला यूनिट से, सेकेंड यूनिट से एंड थर्ड यूनिट से एंड फोर्थ यूनिट से, ठीक है। सारे के सारे क्वेश्चन इसमें इन्वॉल्व होंगे। तो सबसे पहला जो प्रैक्टिकल है आपको क्या बनाना है, यहाँ पर सबसे पहला जो प्रैक्टिकल है वो दिया गया है। यहाँ पर कह रहा है कि explain the style given in the styles and formatting window for writer and paste the screenshot of window also. कह रहा है कि सबसे पहले इसमें स्टाइल को समझाइए और जो स्टाइल विंडो होता है उस विंडो की भी समझाइए, और लास्ट में आपको क्या करना है, उस वो जो विंडो दिखता है ना स्टाइल का, उसका जो स्क्रीनशॉट लेना है और इसके बाद से इस, आ, यहाँ पर पेस्ट कर देना है आपके practical file पर। तो इस तरह से आप इसको कर सकते हो। दूसरा जो प्रैक्टिकल है उसका नाम है write the step to create a new style in open office writer, ठीक है। ये जो दोनों क्वेश्चन है वो पहले यूनिट का है, राइट। इसके बाद से ये कह रहा है कि आप स्टेप लिखो, किस चीज़ का स्टेप लिखो, न्यू स्टाइल कैसे क्रिएट करते हैं ओपन ऑफिस राइटर में, उसके सारे स्टेप आप लिखो, ठीक है। तो दूसरा जो प्रैक्टिकल है वो यहाँ से आपकी हो जाएगी। अगर हम तीसरी की बात करें वो है write the step to consolidate data of two sheet in open office Calc. ये जो क्वेश्चन है थर्ड वाला वो आपके यूनिट 2 से है।
इलेक्ट्रॉनिक स्प्रेडशीट से। ओके, तो ये पूछ रहा है कि आपको दो सीट लेने हैं और इन सीट में जो भी डेटा होंगे ना आपको एक जगह कंसोलिडेट करना है। तो इन सारे प्रोसेस को आपको इस थर्ड वाले प्रैक्टिकल में करने हैं। ओके, अब कैसे होगा तो मैं बारी-बारी आपको बताऊंगा, ठीक है। फोर्थ है write the step to record macro in open office Calc, ठीक है। ये क्या है, ये जो दोनों हम बोल सकते हैं क्वेश्चन है जो वो दूसरे यूनिट का है। एक कह रहा है कि आप स्टेप लिखो कि किस तरह से मैक्रो को हम लोग रिकॉर्ड करते हैं, ठीक है, फोर्थ वाले प्रैक्टिकल में। पांचवें प्रैक्टिकल में बोल रहा है कि write the step to create a table, यानी आप लोग क्या करो, स्टेप लिखो कि किस तरह से टेबल को क्रिएट किया जाता है, और जब क्रिएट करते हो टेबल को तो मिनिमम उसमें फाइव फील्ड्स होने चाहिए, ठीक है, जिसका एंटिटी है स्टूडेंट, जो मेन टेबल का नाम है वो स्टूडेंट है, उसमें पांच फील्ड होने चाहिए, ठीक है। इस तरह का आप टेबल क्रिएट करो डिज़ाइन व्यू का यूज करके। ये पांचवा प्रैक्टिकल में बोल रहा है। तो ये जो आ, पांचवा क्वेश्चन है वो थर्ड यूनिट का है, डेटाबेस मैनेजमेंट का है, ठीक है। नेक्स्ट है सिक्स नंबर जो प्रैक्टिकल है वो है write the command for the following table student. ये जो दोनों क्वेश्चन है वो थर्ड यूनिट का है। ये कह रहा है कि आप कमांड लिखो, मीन्स कि एसक्यूएल जो क्यूरी होती है उसको लिखो टेबल स्टूडेंट के लिए, ठीक है। सेवन्थ है वो है illustrate the use of various options under computer of accessibility in a keyboard, mouse and display tab. ये जो दोनों क्वेश्चन है वो है यूनिट फोर का। इसमें कह रहा है कि आप कंप्यूटर एक्सेसिबिलिटी के बारे में लिखो और कीबोर्ड के बारे में लिखो, माउस एंड डिस्प्ले टैब के बारे में बताओ, ठीक है। आठवां एंड लास्ट जो प्रैक्टिकल है वो है write the step to create instant messaging account for Google Talk. जो गूगल टॉक होता है उस पर आप क्या करो, एक अकाउंट क्रिएट करो और इस पर एक्सप्लेन करो कि किस तरह से हम उसके थ्रू मैसेज को सेंड करेंगे गूगल टॉक के थ्रू। तो आठवें प्रैक्टिकल में ये करना है, ठीक है। तो इससे क्या हो गया, हर एक यूनिट से दो दो क्वेश्चन इसमें पिकअप किया गया है। तो आइए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर जो पहला क्वेश्चन दिया गया था कि explain the styles given in the style and formatting window for writer and paste the screenshot of the window, ये पहला क्वेश्चन है, ठीक है। आप इस वीडियो के माध्यम से क्या कर सकते हो, ये जो पेज है ना आप डायरेक्टली प्रिंट आउट भी करा सकते हो, या तो डायरेक्टली प्रिंट आउट करा के सबमिट कर सकते हो, या तो आप इसका प्रिंट आउट करा के अपने खुद से लिख कर और जितने भी इंपॉर्टेंट इमेजेस हैं उसको प्रिंट आउट करके उस पर पेस्ट करके आप जमा कर सकते हो। आपके पास दो रास्ते हैं, या तो इसके डायरेक्टली प्रिंट आउट करा के जमा कर दो, या तो दूसरी जो चीज़ है वो है कि आप अपने हाथ से लिखो और जितने भी इमेज है उसकी प्रिंट आउट कराओ और हाथ पे लिखे वाले जो हैंड राइटिंग वाली जो practical file है उस पर पेस्ट कर दो, ठीक है। तो इस तरह से आप कर सकते हो।
ये जो आ, मैं वीडियो बना रहा हूँ बेसिकली मैं इस PDF का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा ताकि आप वहां से डायरेक्टली जाके डाउनलोड कर सकें और इसको अच्छे से अपने आ, बोल सकते हैं कि अच्छे से आप प्रैक्टिकल को बना सको या प्रेजेंट कर सको। ओके, तो पहला क्वेश्चन यहाँ पर दिया कि स्टाइल कितने तरह के होते हैं, उसका स्क्रीनशॉट पेस्ट करो, ठीक है। तो आइए जानते हैं स्टाइल जो है बेसिकली यहाँ पर आठ तरह के दिखाया हुआ है। पेज स्टाइल है, paragraph, character, frame, numbering style, cell style, graphic style and presentation style, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पर दिया है। देखिए यहाँ पर पेस्ट किया है स्क्रीनशॉट कि कितने तरह के स्टाइल्स होते हैं। कैरेक्टर स्टाइल हो गया, ठीक है, पैराग्राफ है, frame style, page style and list style. तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर दिखा दिया है। अब नीचे इसको डिफाइन किया कि पेज स्टाइल होता क्या है, तो यहाँ पर पूरा डिफिनीशन है, पेज स्टाइल क्या होता है, पैराग्राफ स्टाइल क्या होता है, कैरेक्टर स्टाइल क्या होता है, फ्रेम स्टाइल, नंबरिंग स्टाइल क्या होता है, ये सारी चीज़ें, ठीक है। यहाँ तक हो गया आपका पहला प्रैक्टिकल, ठीक है। अगर हम बात करें दूसरे प्रैक्टिकल की तो वो यहाँ से स्टार्ट होती है, दूसरे नंबर का प्रैक्टिकल, ठीक है। वो कह रहा है कि write the step to create a new style in open office writer. किस तरह से आप नए स्टाइल को क्रिएट करेंगे, वो सारे जितने भी स्टेप आपने परफॉर्म किए हैं उसको इस वाले में लिखना है, ठीक है। दूसरा प्रैक्टिकल में तो ये कह रहा है कि आप किस तरह से कर सकते हो, यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप लिखा हुआ है कि open the style formatting window सबसे पहले ओपन करेंगे, इसके बाद से क्या करेंगे, आइकन पर जाएंगे, यहाँ पर जो दिया गया है आइकन पर जाएंगे और इसके through new style from selections, इसके थ्रू हम लोग क्रिएट कर सकते हैं। और यहाँ पे नीचे आ गया स्टेप सारे लिखे हुए हैं। और जब आपको क्रिएट करना हो लास्ट में क्या करते हो, आप अपने स्टाइल का नाम देते हो और अपने स्टाइल का नाम देके आप ओके क्लिक कर देते हो, तो इसका मतलब जो है कि आपका जो स्टाइल है वो क्रिएट हो जाता है। आपका यहाँ तक दूसरा प्रैक्टिकल समाप्त हो गया। अब जो तीसरा प्रैक्टिकल है वो है कंसोलिडेट, कंसोलिडेशन ऑफ डेटा, ठीक है। ये थर्ड वाला प्रैक्टिकल है कि किस तरह से दो सीट का यूज करके किसी भी डेटा को क्या करोगे, कंसोलिडेट करोगे, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन है। तो बेसिकली क्या करना है, आपको डायरेक्टली दो सीट ले लेना है, ठीक है, वन है एंड दूसरा सीट है, ठीक है। इसके बाद क्या करना है, आपको दो सीट ले लिया आप लोगों ने, तो इसके बाद आपको डेटा मेनू में जाना है, कंसोलिडेट पे क्लिक करना है। तो जैसे कंसोलिडेट पे क्लिक करेंगे तो इस तरह का कुछ यहाँ पर आपके पास, ठीक है, विंडो खुलकर आ जाएगा। तो यहाँ पर डिफरेंट तरह के फंक्शन आप परफॉर्म कर सकते हो, जैसे यहाँ पर दिया गया है सम फंक्शन है, एवरेज, मीन, मैक्स, ये सारी चीज़ें आप निकाल सकते हो अपने अकॉर्डिंग जो भी चीज़ें आपको नीड हो, ठीक है। अब यहाँ पे, अब यहाँ पे क्या कर सकते हो, रेंज को सेलेक्ट करोगे, नीचे देखिए रेंज को सेलेक्ट करोगे आप यहाँ से, जैसे ही रेंज को सेलेक्ट करोगे यहाँ से आप, तो इसके बाद से जो रेंज है वो यहाँ पे आ जाएगी। और इसके बाद से जैसे ही आप ओके पे क्लिक करेंगे ना, तो आपका जो मेन पेज है वो ज़्यादा टोटल होकर पूरा यहाँ पर आ जाएगी, ठीक है। तो इस तरह से कंसोलिडेशन, कंसोलिडेशन काम करता है। तो ये थी थर्ड, ठीक है, प्रैक्टिकल थर्ड था। अब फोर्थ वाले को देखते हैं। प्रैक्टिकल फोर्थ है मैं नंबर डाल देता हूँ। यहाँ पर दिया है write the step to record macro in open office. किस तरह से मैक्रो को हम लोग रिकॉर्ड करेंगे ओपन ऑफिस में, इसके सारे स्टेप भी लिखना है। तो पहला स्टेप यहाँ है, पहला क्या करेंगे, न्यू फाइल हम ओपन करेंगे कैल्सी में। इसके बाद से फॉलोइंग डेटा को क्या करेंगे, इंटर करेंगे। देख लीजिए आप इस तरह के इंटर करेंगे और यहाँ पर कुछ हम रेंज सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। इसके बाद से इस तरह से कुछ होगा, कुछ आ, हम बोल सकते हैं कुछ स्पेशल यहाँ पर कुछ करना पड़ेगा, मीन्स कि कुछ ऑप्शन आपको सेलेक्ट करने पड़ेंगे, ठीक है। तो इस तरह से आप कर सकते हो इसको। पांचवा जो प्रैक्टिकल है वो है write the step to create table with minimum five fields on entity students in design view. तो आप देख सकते हो सारे सोल्यूशंस यहाँ पर दिए गए हैं। आप इसका डायरेक्टली क्या कर सकते हो, प्रिंट आउट निकाल सकते हो या लिख सकते हो, या तो आप डायरेक्टली प्रिंट आउट को ही दे सकते हो, अपने टीचर को सबमिट कर सकते हो, ठीक है। प्रैक्टिकल सेवन है illustrate the use of various options under computer accessibility in keyboard, mouse, display. ये सारे क्या मतलब क्या यूजेस हैं इन सारे की, वो यहाँ पर दिया गया है अच्छे से, ठीक है। अगर हम आठवें प्रैक्टिकल की बात करें तो वो यहाँ पर है कि आपको ये क्या करना है, अकाउंट क्रिएट करना है गूगल टॉक के लिए, ठीक है। तो किस तरह से करेंगे, पहला हम लोग गूगल टॉक को डाउनलोड करेंगे। जो गूगल टॉक को डाउनलोड करना हो तो आपको जाना होगा W W W dot Google dot com, ठीक है, स्लैश टॉक, ठीक है। तो इस तरह से जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं और डाउनलोड करने के बाद आपको प्रोग्राम में जाना है और गूगल टॉक को ओपन करना है। जैसे ही ओपन कर लेते हैं तो आपको इस तरह से, ठीक है, यहाँ पे एक बॉक्स आ जाएगा और इसके बाद से आप यहाँ पे अकाउंट एक अपने लिए क्रिएट करेंगे। साइन इन हो होंगे तो यहाँ पे एक आपको क्रिएट करना पड़ेगा। अब जैसे क्रिएट कर लेंगे तो यहाँ पे आप अपने मैसेज सेंड कर सकते हैं। सो, यहाँ पे जो आर्ट ऑफ प्रैक्टिकल है वो पूरे तरह से डन हो चुका है, पूरा हो चुका है। अगर आपको ये PDF चाहिए तो मैं इसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप डायरेक्टली जाकर वहाँ पर डाउनलोड कर सकते हैं और अपना practical file को बना सकते हैं। सो आई होप आपको वीडियो काफ़ी अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा please like and subscribe my channel. Thank you.